और हेलो फ्रेंड्स, बात करेंगे Nandan denim लिमिटेड के बारे में। स्टॉक तकरीबन साढ़े चार परसेंट की तेजी के साथ आज क्लोजिंग नजर आई। कंपनी के फंडामेंटल कैसे है, कंपनी का बिजनेस कैसा है, फ्यूचर में किस तरह से कंपनी ग्रो कर सकती है, सब कुछ डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट क्या पॉसिबल टारगेट नजर आ सकते हैं, डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो में अंत तक बने रहे। पिछले एक महीने की बात करें तो तकरीबन पचास परसेंट की शानदार तेजी यहाँ पे हमें देखने को मिली और पिछले छह महीने की बात करें तो यहाँ पे पैसे डबल हो चुके हैं छह महीने में ही। एक साल की बात करें तो तकरीबन डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा की तेजी है स्टॉक्स में देखने को मिल चुकी है। यानी फ्रेंड जिस तरह की तेजी है, जिस तरह का मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऐसा ही मोमेंटम क्या हमें कंपनी के बिजनेस में नजर आ रहा है, कंपनी के सेल्स में नजर आ रहा है, वो भी देखना जरूरी है। तो जैसा कि यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, Nandan denim के बिजनेस की मैं बात करूँ तो यह कंपनी टेक्सटाइल के बिजनेस में कारोबार करती हुई नजर आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, Nandan denim limited manufacture denim, shirting material, yarn and various type of fabrics, यानी कापड़ के बिजनेस में कंपनी कारोबार कर रही है। और कापड़ का एक जो बिजनेस है वो आपको पता ही है फ्रेंड्स कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कापड़ की जो डिमांड है, कपड़ों की जो डिमांड है वो कंटिन्यूसली बढ़ती जाती है और उसमें यह बिजनेस है वो कंटिन्यूसली ज़बरदस्त ग्रो करता हुआ मैं नज़र आ रहा है। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो तकरीबन एक हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे फेस वैल्यू की बात करें तो एक रुपये के आसपास का फेस वैल्यू देखने को मिल रहा है, जो कि हाल ही में स्टॉक स्प्लिट हुआ है। जी हाँ friends, one is to ten में स्टॉक्स हाल ही में हमें स्प्लिट होता हुआ नजर आए, इसलिए स्टॉक आपको सात रुपये के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पे अगर मैं प्रॉफिट एंड सेल्स की बात करूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो कंपनी का जो सेल्स है वो कंटिन्यूसली इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। 2015 से आप नजर करेंगे तो आपको कंटिन्यूसली इस कंपनी का जो सेल्स है वो इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। जैसा मैंने आपको बताया कापड़ का जो बिजनेस है वो कंटिन्यूसली ग्रो होता हुआ नजर आ ही रहा है। और प्रॉफिट की बात करें आफ्टर टैक्स तो जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है वो भी फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। कभी कभी बीच में कंपनी को लॉसेस भी हुए हैं, लेकिन कंपनी कहीं ना कहीं प्रॉफिटेबल है। जैसा कि आप देख सकते हैं पैंतालीस करोड़ का, इक्यावन करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है। पिछले दो साल की बात करें तो प्रॉफिटेबल कंपनी नजर आ रही है। बीच में कभी कभी लॉसेस तो होती है, बिजनेस अप डाउन होता है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें लॉसेस भी देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अगर मैं कंपनी के ऊपर डेप्थ की बात करूँ तो कंपनी के ऊपर कर्जा है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन 330 करोड़ के आसपास का कर्जा यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, जो कि कर्जा काफी कम हुआ है। पिछले सालों के मुकाबले देखा जाए तो कंपनी के ऊपर जो डेप्थ है वो कर्जा है वो कंपनी कम करती हुई नजर आ रही है। ये एक पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी के एसेट्स की बात करें तो एसेट्स भी यहाँ पे हमें इंक्रीज होते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये भी एक यहाँ पे पॉजिटिव ट्रिगर देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग्स की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रमोटर की होल्डिंग तकरीबन 58% के आसपास की प्रमोटर की होल्डिंग देखने को मिल रही है। एफ I की बात करें तो एफ I ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज की है। पिछले कुछ, कुछ क्वार्टर्स के मुकाबले आप देखोगे तो एफ I की जो होल्डिंग है वो इंक्रीज होते हुए देखने को मिली है।
तो ओवरऑल फ्रेंड्स फंडामेंटल यहाँ पे हमें ठीक ठाक ही नज़र आ रहा है, अच्छे है, कंपनी का सेल्स अच्छा है, कंपनी ग्रो अच्छा कर रही है फ्रेंड्स, तो डेफिनेटली स्टॉक्स की ओर आपकी नज़र होनी चाहिए। और यहाँ पे मैं नेक्स्ट टारगेट की बात करूँ तो यहाँ पे डेफिनेटली आगे आने वाले दिनों में अच्छे रिटर्न्स भी नज़र आ सकते हैं। जिस तरह के पिछले दिनों अच्छे रिटर्न दिए हैं तो डेफिनेटली आगे भी अच्छे रिटर्न नज़र आ सकते हैं। कापड़ का बिजनेस ग्रो कर रहा है तो डेफिनेटली टेक्सटाइल का बिजनेस ग्रो कर रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पे शेयर प्राइस में भी उसका पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलना ही चाहिए फ्रेंड्स। तो किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको अपना एनालिसिस करना, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की भी जरूर सलाह लेनी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।